JKPSC Mains 2022 बहुत सारी प्रॉब्लम्स जो हैं सुनने में आ रही हैं। ऑल तो देखिए ग्राउंड लेवल पर कोई भी प्रॉब्लम जो है वो नहीं है। एंड टाइटल में आप पढ़ रहे होंगे, यहाँ पर मैं यही लिखा हूँ कि don't be a cause of regret for your own self. तो अभी जो बच्चे जो हैं, मैंने देखा है सोशल मीडिया पर बड़े बच्चे जो डिस्टर्ब से हो गए हैं, उनकी बातें सुनकर जो है बाकी बच्चे जो कि सीरियस कैंडिडेट्स थे, जो प्रिपरेशन कर रहे हैं अच्छे तरीके से, वो भी डिस्टर्ब हो गए हैं। तो मैंने सोचा कि एक वीडियो जो है वो बना दी जाए आपके कन्फ्यूजन को दूर करने के लिए। देखिए, कल J K P S C chairman sir से जो है बात की है, एक हमारे सोशल एक्टिविस्ट हैं, तो मैंने कम्युनिटी टैब में भी डाला था कि क्या जो है J K P S C chairman ने कहा था। एंड चेयरमैन सर की बातों से एक बात तो क्लियर है कि 10 तारीख को आपका पेपर होना ही होना है, ठीक है। और जे के पी एस सी ने कल वैकेशन के लिए भी जो है एक हियरिंग जो है रखवाई थी, लेकिन अनफॉर्चुनेटली उसमें जो है पिटिशनर की साइड से जो है वो कोई भी नहीं आया। एंड यहाँ से भी आप देख सकते हो कि उनका केस कितना स्ट्रॉन्ग है, इसीलिए जो है उनकी तरफ से कोई पिटीशन में नहीं आया है। तो यही बात है कि डिस्ट्रैक्ट होने की ज़रूरत नहीं है, कुछ भी केस में नहीं है। मैंने पहले भी आपको कहा था, एक प्रॉपर प्रोसीजर को फॉलो किया गया है। जब आपका रिज़ल्ट आता है, आंसर की आती है, उसके बाद आप रिप्रेजेंटेशन सबमिट करते हैं। एंड रिप्रेजेंटेशन के बेसिस पर जो कमेटी रहती है पीएससी की तरफ से, वो री एग्जामाइन करती है आपकी आंसर की को, और उसके बाद फिर से रिवाइज आंसर की जो है उनकी डिस्क्रिप्शन होती है कि उनको चेंजेस लाने हैं या नहीं, यानी उनके हिसाब से जो आपने रिप्रेजेंटेशन दी हैं, क्या उनके हिसाब से क्या वो रिप्रेजेंटेशन सही हैं, क्या वो सोर्स सही है या नहीं, ये उनकी डिस्क्रिप्शन पर है। और उन्होंने रिवाइज आंसर की भी निकाली है, जिसमें उन्होंने चार क्वेश्चनों को रिवाइज़ किया जो कि उनको सही लगे हैं कि हाँ ये क्वेश्चन जो है पहले गलत दे दिए गए थे, इनके आंसर जो है वापस रिवाइज़ किए गए। तो प्रॉपर प्रोसीजर यही होता है, इसको फॉलो किया गया है, इसमें कोई भी गड़बड़ी नहीं है। इसके आगे जो है कोई किसी को क्वेश्चन उठाने का कोई अधिकार नहीं है। ऑल्दो कोर्ट में केस गया है, एंटरटेन भी हुआ है, वो उनका हक है, ये भी मैंने आपको समझाया था। लेकिन कल के इंटरव्यू से आपको पता चल गया होगा कि एग्ज़ाम जो है आपका वो होने वाला है और वैकेशन जो है स्टे भी वैकेट हो जाएगा, ये भी मैं आपको लास्ट बता रहा हूँ। स्टे जो है जल्दी ही वैकेट हो जाएगा। ऑल्दो स्टे तो नहीं है, इट्स इंटरिम रिलीफ, तो इंटरिम रिलीफ एंड स्टे में बहुत ज़्यादा फ़र्क होता है। एंड कल चेयरमैन सर के इंटरव्यू से एक बात आपके सामने ज़रूर आई होगी। एक तो उन्होंने कहा है कि जो 24 पिटिशनर है उसमें से 18 बच्चों का सी सेट भी पास नहीं है, तो जिनका सी सेट ही पास नहीं है उनको नए, उनके अगर नौ क्वेश्चन भी ठीक कर दिए जाएँ तो तब भी उनकी जो है वो अंदर सिलेक्शन नहीं हो सकती, क्योंकि प्राइम फैक्टर आपको पता है पहले सी सेट क्वालिफाई करना है। तो सी सेट जिनका क्वालिफाई ही नहीं है उनके लिए क्वेश्चन नौ क्या हम सौ के सौ क्वेश्चन भी अगर उनके लिए डिलीट करते हैं तो उनकी सिलेक्शन तब भी नहीं हो सकती। और दूसरी बात जो कही है सर ने, बड़ी प्रैक्टिकल बात कही है कि नौ हज़ार बच्चा जो है इन कैंडिडेट्स के बीच में, यानी जो 24 कैंडिडेट अलो किए गए हैं इनके और जो अभी प्रेजेंट कट ऑफ आया है बच्चों का, चौंतालीस सौ बच्चे जिसमें सिलेक्ट हुए हैं, इनके और इन बच्चों के बीच में नाइन हज़ार, नौ हज़ार बच्चे जो हैं जो वो लाइक करते हैं। तो बिल्कुल इनको अलो नहीं किया जा सकता, क्योंकि इनको अलो किया जाएगा तो फिर 2016 वाली हिस्ट्री जो है रिपीट हो जाएगी। 2016 का क्या केस था वो भी मैं आपको बताता हूँ, जो बच्चे नए हैं। तो यही सेम गलती पीएससी ने 2016 में करी थी, लेकिन ये पीएससी जो है ये गलती जो है इसको नहीं दोहराएगी, क्योंकि इस गलती को दोहराने की कोई वजह भी नहीं है। 2016 में ज़रूर पीएससी की तरफ से गलती हुई थी, तब पीएससी जो है आपको पता है कमीशन जो था वो अलग चेयरमैन हेड करते थे एंड वो ऑलरेडी जो था वहाँ पर कुछ ना कुछ डाउट्स जो हैं उनकी हर एक रिक्रूटमेंट में डाउट आता था। लेकिन इस बार जो है वैसा नहीं होगा, क्योंकि चेयरमैन वो नहीं है, कमीशन वो नहीं है और गलती भी जो है वो नहीं की गई है as far as my analysis is concern. तो 9000 बच्चों को तो अलाउ नहीं किया जा सकता और सिर्फ इनको ही अलाउ किया गया तो वो भी जो है लीगली जो है वो रॉन्ग हो जाएगा। फिर कल को ये 9000 बच्चे हैं ये तो आराम से जाकर कोर्ट में कह सकते हैं कि लास्ट कट ऑफ वाला बंदा अगर बैठा तो इनसे ऊपर के जो कट ऑफ वाले बच्चे थे तो वो क्यों नहीं बीच में बैठे। तो ना इन बच्चों का अलाउ किया जाएगा, ना ही जो है इनकी वो सुनी जाएगी। ये बात मेरी आप याद रखिएगा, ठीक है। और दूसरा है कि 2016 का केस मैं आपको बताता हूँ कि क्या हुआ था। 2016 में ऐसा होता है कि जब रिज़ल्ट आता है पहली बारी तो एक सर्टन कट ऑफ बता दिया जाता है कि इतना कट ऑफ है, एंड उसमें क्या होता है कि कुछ बच्चे जिनके ज़्यादा मार्क्स थे, मैं बता रहा हूँ जिनके ज़्यादा मार्क्स थे, मान लीजिए कट ऑफ जो है वो 80 किया गया है पीएससी की तरफ से डिक्लेयर, लेकिन कई बच्चे जिनके 81, 82 एंड 83 थे वो उस लिस्ट में जो है वो नहीं थे। कारण क्या था? तो पीएससी की अपनी गलतियाँ थी। तब की पीएससी जो है वो बहुत ज़्यादा बदनाम थी, मैं आपको बताता भी हूँ, आपको पता भी होगा देवा कमीशन जो है बहुत ज़्यादा फेमस था इस चीज़ को लेकर। लेकिन कुछ हायर रैंक वाले बच्चे जो थे वो इस कट ऑफ में नहीं आए, ऑल्दो कट ऑफ कम बताया गया। फिर उसके बाद कोर्ट में केस गया एंड कोर्ट का कोर्ट में भी केस चल ही रहा था। मीन वाइल पीएससी ने जो थी एक और लिस्ट जो है वो निकाल दी और उसमें क्या हुआ कि 81, 82 एंड 83 वाले बच्चे जो हैं उनको इन कर दिया गया और जो 80 वाले बच्चे जो कि फर्स्ट लिस्ट में आए हुए थे उनको बाहर कर दिया गया। फिर इन बच्चों ने वापस केस किया कि पहली लिस्ट में हमारा नाम था तो दूसरी लिस्ट में जो है हमारा नाम क्यों काटा गया। फिर पीएससी ने कहा कि हाँ 80 वाले बच्चे जिनका पहले लिस्ट में नाम आया था उनको भी अलो किया जाए और फिर 81 और 80 के बीच में जितने बच्चे हैं, मैं आपको एग्जाम्पल दे रहा हूँ, हाइपोथेटिकल फिगर, ठीक है, मार्क्स जो थे वो कितने थे वो आपको पता होगा, मुझे अभी याद नहीं है। तो कोर्ट ने कहा कि 80 से 81 के बीच के जितने बच्चे हैं उनको भी अलो कीजिए। तो इस तरह से लगभग आई थिंक 3200 बच्चे और जो है मेंस में अलो किए गए थे और रेशो बहुत ज़्यादा डिस्टॉर्ट हो गई थी। एंड बाद में ये भी देखने को मिला जो नए बच्चे एडिड हुए थे वो क्वालिफाई हो गए और जो पुराने बच्चे जिनको काफ़ी ज़्यादा टाइम मिला था वो क्वालिफाई नहीं हो पाए। उसके बाद फिर से सवाल उठे थे, इवन वाइवा के ऊपर भी स्टे लगा था, फिर वाइवा कंडक्ट करवाया गया, रिजल्ट में हाल्ट आ गया था, बड़ी लंबी प्रोसेस थी। लेकिन वहाँ पर मैं आपको बताता हूँ कि मेन गलती पीएससी की तरफ से कि पहले कट ऑफ जो उन्होंने लाया, उसमें हायर रैंक वाले बच्चे अंदर नहीं आए एंड लोअर रैंक वाले अंदर आ गए। बाद में उन्होंने खुद ही जो है कोर्ट की वर्डिक्ट के बिना ही फिर से रिज़ल्ट जो है सेकंड टाइम पब्लिश कर दिया और जो बच्चे पहले फर्स्ट लिस्ट में थे कुछ उनको बाहर कर दिया गया और बाकी बंदे उनको सिलेक्ट कर दिया गया। ये डिस्क्रिपेंसी थी, इसकी वजह से जो था उस मेंस को भी क्वैश किया गया और फिर से मेंस करवाया गया था। लेकिन ऐसा कोई केस जो है वो यहाँ नहीं है। ये केस बिल्कुल भी मैं कहता हूँ आपको कि बिल्कुल भी इसमें कोई दम नहीं है। ये I think सात तारीख को आपका स्टे ज़रूर वैकेट हो जाएगा, जो इंटरिम रिलीफ मिली है हंड्रेड परसेंट चांस है कि वैकेट हो जाएगा। और अगर इनको टाइम और भी दिया गया तो कोई ज़रूर टेंशन वाली बात नहीं है। आपका जब हेयरिंग है I think अट्ठाईस सत्ताईस मार्च को है, तब जो है इनकी फ़र्स्ट हियरिंग में ही ये केस जो है डिस्पोज कर दिया जाएगा। तो अभी जो बच्चे ये सोचकर डिस्टर्ब हो रहे हैं कि क्वैश ना हो जाए एंड उसकी वजह से उनकी लाइफ में डिस्टर्बेंस भी आ गई है, पढ़ भी नहीं सक रहे हैं। मुझे पता है कि देख रहा हूँ मैं सोशल मीडिया साइट्स पर कि क्या क्या हो रहा है। कुछ सीरियस बच्चे जो हैं वो उनकी पोस्टें देख कर ही पागल हो रहे हैं। लेकिन एक बात मैं आपको ज़रूर बता दूँ, जो बच्चे अभी क्वैश क्वैश कर रहे हैं, जो सिलेक्टेड हैं मैं उनकी बात कर रहा हूँ, वो बच्चे वो हैं जिनकी प्रिपरेशन अभी प्रिपरेशन लेवल जो है जिनका वो फिफ्टी परसेंट सिक्सटी परसेंट के अराउंड है, तो वो ज़रूर चाहते हैं कि पेपर क्वैश हो जाए ताकि उनको और टाइम मिल जाए। बाकी सीरियस कैंडिडेट कोई भी क्वैश नहीं चाहता और वही बच्चे जो हैं इस वक्त थोड़ी डिस्टर्बेंस जो है क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हैं, तो आपने डिस्टर्ब नहीं होना है। तो डिस्टर्ब नहीं होना है तो मैं आपको यही कह रहा हूँ कि इस वक्त जो बच्चे जो हैं सीरियस कैंडिडेट थे, जो अभी इस क्वैश के को लेकर जो है डाउट में हैं एंड उसकी वजह से उन्होंने पढ़ना छोड़ दिया है या पढ़ने में ढीले हो गए हैं, ज़रूर मेरी बात याद रखिएगा, आप उन कैंडिडेट्स में से होंगे जो कि एग्जामिनेशन के बाद और रिज़ल्ट के बाद जो है एक रिग्रेट फील करेंगे। आप खुद में ये कहेंगे काश मैं उस टाइम डिस्ट्रैक्ट ना हुआ होता तो मैंने पढ़ाई ना छोड़ी होती तो शायद मेरा एग्ज़ाम भी अच्छा होता, मैं भी क्वालिफाई हो जाता। तो अभी भी मौका है, देखिए बहुत दिन बचे हैं, आप अगर सब कुछ पढ़ चुके हैं आपको रिवीजन ही करनी है, तो ये टाइम डिस्ट्रैक्ट होने का नहीं है। पढ़ते रहिए, करते रहिए, आपका मैक्सिमम देते रहिए। बाकी दस तारीख को आपका पेपर ज़रूर होगा और दस से सत्रह के बीच ही आपका फ्यूचर जो है डिसाइड होने वाला है। तो इस फ्यूचर को जो है अपने हाथों से मोल्ड कीजिए, अच्छी तरीके से मोल्ड कीजिए, इसको बिगाड़िए मत, वरना जो है आप ज़िंदगी भर जो है पछताएंगे, क्योंकि ऐसा मौका जो है आपको बार बार भी नहीं मिलता। आपने ये सोच रहा होगा कि नहीं इस बार नहीं, मैं अगली बार प्री निकाल दूँगा। देखिए हर बार ऐसा नहीं होता, आपको किस्मत ने चांस दिया है कि आप मेंस लिख रहे हैं, हर बार ऐसा भी नहीं होता, क्योंकि बहुत सारे पढ़े लिखे बच्चे इस बार भी आपने देखा होगा सी सेट नहीं क्वालिफाई हुआ या एक दो नंबर से रह गए, वो भी पढ़े लिखे थे, देखिए वो अनपढ़ बंदे नहीं थे। तो अगली बार शायद आपके साथ भी ऐसा हो सके। तो इस बार अगर आपको किस्मत में मौका दिया है तो ज़रूर उसकी फुल यूटिलाइजेशन कीजिए, उसको जो है बिगाड़िए मत, ठीक है। All the best, thank you.